दोस्तो नमस्कार, हिंदी की बिंदी चैनल पर आप सबका स्वागत है, मैं हूँ डोक्टर प्रदीप प्रसन्न और आप भी प्रसन्न होंगे, ऐसा मुझे विश्वास है तो आईए आज हिंदी व्याकरण, हिंदी भाषा, हिंदी साहित्ते में कुछ नई बाते सीखते हैं दोस्तो नमस्कार, आज की वीडियों मना रहे हैं, राजस्थान जीकों को लेकर के राजस्थान लोकसेवा आयोगर्थात आरपीसी के द्वारा कोलेज लेक्चरर की बहुत सारी सीटे निकाली गई हैं, अलग-अलग सब्जेक्ट में तो मैं लगातार हिंदी की बिंदी चैनल पर हिंदी की वीडियो बनाता हूं लेकिन बहुत सारे मित्रों का कहना है कि ये राजस्थान आरपीसी में राजस्थान जीके जो की एक कॉमन टेस्ट है, किसी भी विशे के अभ्यर्थी को देना ही है तो हिंदी की वीडियो के साथ साथ राजस्थान की जीके की वीडियो भी बना दीजिए तो हम वही कार्यव कर रहे हैं तो जो लोग राजस्थान जीके को पढ़ना चाहते हैं या यूं कहूं कि आरपीसी के लिए राजस्थान जीके को पढ़ना चाहते हैं या किसी दूसरे competition के लिए जी के पढ़ना चाहते हैं राजस्थान की तो वो हिंदी की बिंदी चैनल को सब्सक्राइब करें और राजस्थान की सभी महत्वपूरूं टोपिकों की वीडियो यहां पर आपको अपलब्द होगी हम अलग-अलग तरीके से बहुत जरल तरीके से आपको समझाने का प्रियास करेंगे और तथ्यात्मकर सही जानकारी देने का प्रियास करेंगे तो आईए वीडियो सुरू करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सब से या आपने हिंदी की बिंदी चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इसे सब्सक्राइब जरू कर ले, बैल आइकोन को जरू दबाएं ताए कोई वीडियो आप मिशने कर पाएं राजस्थान से समंदित कुछ महत्पुन प्रश्ण वरून के उत्तर एक नजर में राजस्थान सर्वच्य परवत शिखर गुरू शिखर 1727 मेटर सर्वाधिक आद्रिस्थान माउंट अब राजस्थान लोकसिवा आयोग कहां पर है अजमेर में राजस्थान उच्च नियाले जोदपुर में राजस्थान राजसुमंडल अजमेर में राजस्थान मादमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर राजस्थान के प्रतम राजेपाल गुरुमुक निहाल सिंग राजस्थान के प्रतम मुखे मंत्री हीरालाल शास्त्री राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्य मंत्री टीका राम पालिवाल राजस्थान की प्रथम विधान सभा अध्यक्ष नरुत्तमलाल जोशी राजस्थान की प्रथम मुख्य नायधीश कमल कांत वर्मा राजस्थान की प्रथम राजस्थानी फिल्म जो राजस्थानी भाशाम बनी नजरान ये 1942 मनी थी राजस्थान की प्रथम महिला पाइलेट नमरता भट्ट खान की पहली महीला फ्लाइंग अफिसर यानि के राजस्थान की पहली महीला फ्लाइंग अफिसर निवेदीता राजस्थान की प्रतम महीला मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे सिंधिया राजस्थान की प्रतम महीला विधान सबाद्यक्स सुमित्रा सिंग राजस्थान का गांधी किसे कहा जाता है गोपल भाई भट को मात्मा गांधी के पांचवे पुत्र के नाम से प्रसिद्ध है जमनलाल बजाज राजस्थान की मरू कोकिला गवूरी देवी को भी कहा जाता है और अल्ला जिलाही भाई को भी राजस्थान का अबुल फजल मोहनोत नैनसी राजस्थान पहला इस्टोक एक्सचेंज जैपुर राजस्थान का शिमला माउंट अबू राजस्थान का हिर्दे अजमेर राजस्थान का प्रिवेश्द्वार भरतपुर राजस्थान का कश्मीर या पूरू का वेनिस उदेपुर राजस्थान का गोरव चित्तोडगड गुलाबी नगरी या पूरू का पेरिश जेपुर राजस्थान की थर्मपोली हल्दी घाटी राजस्थान का खजुराहो किराडू राजस्थान का विल्लोर भैंस रोडगर दुर्ग पहाडों की नगरी डूंगरपूर सूरे नगरी जोधपूर सुर्ण नगरी जैसलमेर जल महलों की नगरी डीग बरतपूर हल्दी घाटी का शेर राणा प्रताप जहिलों का नगर उदेपूर छेतरफल की द्रष्टी से सबसे बड़ा जिला राजस्थान का है जैसलमेर और छेतरफल की द्रष्टी से सबसे छोटा जिला है दोलपूर सरवाधिक गरम जिला बिकानेर सरवाधिक आद्र जिला जहलावाड राज्य की सबसे लंबी नदी चंबल राज्य में पूर्ण बहाव के आधार पर लंबी नदी पनास सबसे बड़ी खारे पानी की जील सांभर सबसे मीठी पानी की जील राजसंबंद सबसे प्राचीन प्रवत संकला अरावली प्रवत संकला सरवादिक पशु संख्या वाला जिला उदेपुर तो दोस्तों ये एक नजर में राजस्थान के कुछ बिंदू हमने यहाँ पर रखे हैं ताकि एक शुरुवात हो सके और दूसरा हम छोटी वीडियो भी बनाते हैं और बड़ी भी लेकिन छोटी वीडियो पर ज़्यदा फोकस होता है ताकि आप आसानी से देख सकें और लगातार देखना चाहते हैं तो इसके बाद दूसरी वीडियो तीसरी वीडियो लगातार देखते रहें आप प्ले लिश्ट में जाकर के रजस्थान जी के या रप्यसी को सर्च करेंगे हिंदी की बिंदी चैनल में तो सारी वीडियो उस पर मिल जाएंगी तो आज के लिए इतना ही वीडियो आपने पूरी देखी इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो आपके लिए लाप्रद होगी एसी हमें आशाओ नहीं पुरा विश्वास है यदि आपके मन में कोई सवाल है कोई जिग्यासा है कोई प्रशन है तो कमेंट्स के माद्धम से पूछे हम उसका जवाब देंगे वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिये शेयर कीजिए, कमेंट्स के माद ध्यम से में बताईए कैसे लगी और हिंदी की बिंदी चैनल को सब्सक्राइब करना ने भोलें आज के लिए इतना ही नेक्स्ट टोपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं तब तक लिए शुक्रिया नमस्कार झाल